दोस्तों, अगर आपका CIBIL score ख़राब हो गया है और आप हर एक जगह एप्लीकेशन में लोन के लिए ट्राई तो कर रहे हैं लेकिन आपका लोन मिल नहीं पा रहा है, तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को तीन ऐसा लोन कंपनी के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कंपनी क्लेम करता है कि भैया मिनिमम CIBIL यानी कि Low CIBIL रहने के बावजूद भी आपको लोन ये कंपनी देता है। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट उन लोगों के लिए है जिनको काफ़ी ज़्यादा पैसे की इमरजेंसी है, वो हर एक एप्लीकेशन पर ट्राई तो कर रहा है लेकिन उनको लोन नहीं मिल रहा है। तो अगर आप भी लेना चाहते हैं personal loan, आपका CIBIL score हो गया है ख़राब, चाहे आप हैं लोन डिफ़ॉल्टर, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो में इस एप्लीकेशन के बारे में हर एक डिटेल्स एक्सप्लेन करूंगा, जो कौन सा एप्लीकेशन है, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्राइटेरिया है, कितना दिन के लिए लोन मिलता है, कितना इंटरेस्ट लगता है। तो एक एक करके तीनों एप्लीकेशन के बारे में जान लीजिए, उसके बाद लोन के लिए अप्लाई कीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए और बेल बेल नोटिफिकेशन को भी अलाउ करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए लाते रहता हूं। तो किसी भी एप्लीकेशन में लोन अप्लाई करने से पहले उस एप्लीकेशन का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जानना ज़रूरी है। अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के हिसाब से लोन अप्लाई करते हैं तो 110% आपको लोन मिलेगा। तो सबसे पहले मैं अपना मोबाइल स्क्रीन आप लोगों के सामने यहाँ पे अलाउ कर देता हूँ और पहला जो एप्लीकेशन है उसका नाम बताता हूँ। तो आप लोगों को मेरा मोबाइल स्क्रीन क्लियर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहला जो एप्लीकेशन है उसका नाम है केडी, ठीक है। और ये एप्लीकेशन यहाँ पर क्लेम करता है कि भैया Low CIBIL रहने के बावजूद भी हम आपको personal loan प्रोवाइड करवाएंगे, get personal loan of for low CIBIL score, ठीक है। अब ये इस कंपनी में लोन लेने के लिए कुछ एलिजिबिलिटी, कुछ क्राइटेरिया है, तो उसके बारे में मैं आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये कंपनी कितना तक का लोन देता है। तो इसके लिए यहाँ पे मैं नीचे आया, यहाँ पे देखिए ये कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि हायर अमाउंट एक लाख तक का देता है। इंटरेस्ट जो आपके ऊपर अप्लाई होगा एक परसेंट से लेके डेढ़ परसेंट पर मंथ के हिसाब से होगा। और लोन का जो टर्नओवर मिलेगा, जो टाइम मिलेगा आपको रिपेमेंट करने के लिए, वो तीन महीना से लेके बारह महीने के बीच में हो सकता है। लोन कंपनी जो भी लोन अमाउंट होगा उसमें से तीन परसेंट का प्रोसेसिंग चार्ज लेगा। और ईजिली रिपेमेंट फ़ी यहाँ पे दो परसेंट है। अगर आप आउटसाइडिंग करते हैं, लोन लेने के बाद आप अगर डिले करते हैं तो दो परसेंट का यहाँ पर लेट फ़ी भी आपको देना होगा। तो एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, या तो फिर आप चाहें तो डायरेक्ट गूगल पर आइए और गूगल पर आपको क्या लिखना है, यहाँ पे सिंपल सा जैसे ही लिखिएगा, ये वाला जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है के डी डॉट इन, जैसे ही लिख कर आएंगे तो इस वेबसाइट के ऊपर आप आ जाएंगे। और जो वेबसाइट आपको यहाँ पे क्लेम करके देता है कि भैया Low CIBIL वालों को भी हम लोन देते हैं। लोन लेने के लिए सिर्फ आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए, अदर कोई भी डॉक्यूमेंट्स का रिक्वायरमेंट नहीं है। तो बेझिझक आप इस कंपनी से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब जो दूसरा एप्लीकेशन है जो आपको बिना income proof का भी लोन देता है और साथ में Low CIBIL रहने के बावजूद भी लोन देगा, उस कंपनी का नाम है यहाँ पे अपवर्ड, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गूगल पर अपवर्ड लोन। तो अपवर्ड लोन जैसे ही लिखकर आप सर्च करेंगे, इसके वेबसाइट पर आइएगा। तो ये जो वेबसाइट है या तो फिर प्ले स्टोर पर भी आप जाकर इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। ये भी कंपनी क्लेम करता है कि भैया हम आपको पाँच लाख तक का personal loan प्रोवाइड करवाते हैं, क्योंकि अप्रूवल देते हैं। साथ में अगर आपका CIBIL score लो है फिर भी हम आपको लोन देते हैं। काफ़ी कंपनियों के साथ इनका इनका लेंडिंग पार्टनर है जो कि स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। आदित्य बिरला फाइनेंस है, पे यू फाइनेंस है, धन लक्ष्मी बैंक है और इस तरह का इनक्रेड वगैरह काफ़ी कंपनी का नाम इन्होंने बता रखा है। और ये जो सारा प्रोसेस होगा ये डिजिटल होगा। यहाँ पर ये कंपनी ऑल ओवर इंडिया में अगर आप बात करें तो बेंगलोर, मुंबई, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, कोलकाता, जयपुर, इंदौर, चंडीगढ़, गुड़गांव, कोयम्बतूर, अहमदाबाद, केरला और काफ़ी ऐसे सिटी है जहाँ पर लोन प्रोवाइड करवाता है। लेकिन इस लोन को लेने के लिए आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि यहाँ पे सैलरीड पर्सन को ज़्यादातर लोन दिया जाता है। तो अगर आपका जो है सैलरी आता है, आपके पास income proof है, तो आप इस कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं। तो दूसरा एप्लीकेशन है अपवर्ड, जो कि आपको लोन देता है Low CIBIL पर। वहीं पे अगर तीसरा एप्लीकेशन की बात करें जो आपको यहाँ पे लोन देता है, तो उस कंपनी का नाम है क्या, मनी व्यू। मनी व्यू लिखकर अगर आप सर्च कीजिएगा, मनी व्यू लोन, ठीक है, मन हाँ ठीक है, मनी व्यू लिखकर जैसे ही आप सर्च कीजिएगा, इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें आप आ जाइए। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइए और ये कंपनी क्लेम करता है कि भैया मिनिमम CIBIL पर हम आपको जो है लोन प्रोवाइड करवाते हैं। सिंपल सा करना क्या होगा, आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन डालना है और आप इस कंपनी से लोन ले सकते हैं। ये कंपनी अभी तक जो है बारह हज़ार करोड़ का लोन अमाउंट लोगों के बीच दे चुका है। उन्नीस हज़ार एरिया लोकेशन पर ये कंपनी लोन प्रोवाइड करवाता है और इस लोन का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी काफ़ी आसान है। सिर्फ आपका एज लिमिट बीस साल प्लस होना चाहिए और आपके पास valid PAN and Aadhaar card अगर है आपके पास है तो इस कंपनी से आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि शुरू में मैंने आप लोगों को बताया था कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को तीन ऐसा लोन कंपनी के बारे में बताऊँगा जो Low CIBIL पर लोन देता है। तो तीनों का नाम मैंने एक एक करके बताया और तीनों का डिटेल्स और भी अगर आप जानना चाहते हैं तो और भी वीडियो देख सकते हैं। बाकी इस वीडियो के अंदर जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दिया, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। साथ में अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, हर एक सोशल मीडिया का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा, तो वहाँ से डायरेक्ट आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
बाकी अगर इन तीनों एप्लीकेशन से आपको लोन नहीं मिलता है तो फिर आपको कैसे कर कर लोन मिलेगा उसके बारे में भी बता देता हूँ। आप मोर वीडियो के सेक्शन पे जाइए और हमने कल ही एक वीडियो अपलोड किया है, यहाँ पे देखिए अर्जेंट में personal loan सीधे बैंक अकाउंट में कैसे मिलेगा, इस वीडियो में बता रखा है, विथ प्रूफ दिखाया है। बेस्ट लोन कंपनी है तो कैसे कर कर मिलेगा, इस वीडियो को देखिए। यहाँ पे देखिए आ गया बिल्कुल नया loan company, no CIBIL no income, Aadhaar card से लोन मिल सकता है आपको। कैसे कर कर लीजिएगा, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्राइटेरिया है, कितना दिन के लिए देता है, हर एक डिटेल्स इस वीडियो में शेयर किया गया है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मेरा कहने का तात्पर्य यही है कि मेरे चैनल पर बहुत सारे वीडियो पड़ा हुआ है और हर एक वीडियो में अलग अलग लोन एप्लीकेशन के बारे में बताया है। बस आप लोगों को करना क्या होगा, उस वीडियो को देखना होगा, समझना होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इंटरेस्ट, हर एक चीज़ समझना होगा, उसके बाद अप्लाई कीजिएगा। बाकी मैं बता दूँ कि कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ना ही मैं इन तीनों एप्लीकेशन को प्रमोट कर रहा हूँ। मेरा काम है सिर्फ आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देना, सही जानकारी देना, ताकि अगर आपको सच में पैसे की ज़रूरत है, नीड है, तो आप सही एप्लीकेशन पर ट्राई कर सकें और आपको लोन मिल सके। मैं आप लोगों को और एक चीज़ क्लियर कर दूं फ्रेंड कि अगर आपको पैसे की इमरजेंसी है तभी personal loan लीजिएगा, बेफिजूल में कभी भी personal loan मत लीजिए, क्योंकि एक बार अगर आप लोन ले लेते हैं टाइम पर पेमेंट नहीं कीजिएगा, CIBIL score ख़राब होगा, भविष्य में लोन नहीं मिलेगा, ये पहला प्रॉब्लम। और दूसरा मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि जब भी लोन ले रहे हैं टाइमली पेमेंट कीजिए। CIBIL score आपका जो है एक तरह से एजुकेशनल कार्ड की तरह है। एक बार अगर आपका एजुकेशनल स्कोर ख़राब हो जाता है तो आपको कहीं जैसे नौकरी नहीं मिल पाता है, सेम उसी प्रकार आपको ध्यान रखना है कि CIBIL score को मेंटेनेंस नहीं रखिएगा, आगे चलकर बहुत सारी परेशानी दिक्कत हो सकता है। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो के अंदर जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने शेयर किया आप लोगों को पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए।